जन्पद हापुड में पहला पाया गया कॉरोना पॉजिटिव मरीज सरसती मेडिकल कालेज हापुड में इलाज के बाद अब पूरी तरह स्वस्त हो चुका है ठाइलेंड निवासी दाहा दासे पट्टानी तबलीगी जमात में शामिल होकर जन्पद हापुड की तैसील धौलाना के गाउं हावल पहुचा था थाइलेंड निवासी दाहा में कॉरोना पॉजिट की पुष्टी हुई थी और ये जन्पत का पहला कॉरोना पीडित मरीज था कॉरोना पीडित को सुर्षती मेडिकल कालेज हापुल के आईसोलेशन वार्ड में भरती कराया गया था चिकिस्तकों के दल ने पूरी मेहनत और लगन के साथ मरीज को पूरी तरह स्वस्त कर दिया थाइलेंड निवासी दाहा को चिकिस्तकों ने तालियां बजाकर मेडिकल कालेज से बिदाई दी अशल में ठालिय को पूरी मुझ के डिस आईसे बित्याकर में हाथ चुह सिर्ज ने पूरी में पूरी में एंपरह सी के आए से बिदी ड ngth ग्रस्तकों किस्तकों बढ़ने दीले काम में पूर से लाए। झाल झाल सरस्वती मेडिकल कालेज हापुर के चिकिस्षक डॉक्टर यतीश ने बताया कि चिकिस्षकों ने एक टीम भावना से कोरोना पीडित का इलाज किया और कोरोना को परास्त करने में सभलता प्राप्त की नमस्कार मैं डॉक्टर यतीश सस्वती इंस्ट्रों मेडिकल साइंस में मेडिसीन विभाव में कारे रत हूँ मैं और मेरी टीम की डूटी वो आइसलेशन बोर में लगी वी है हमाई है 31 मार्ज को एक मरीज भरती हुआ था जो जिसको खासी बुखार और सांस लिने में परिशानी हो रही थी हमाई टीम दुआरा संट्रोमेटिक इलाज शुरू किया गया कोरोना के संदे के कारण हमने उसकी चांच कराई जो पॉजिटिव पाई गई इसमें हमाई टीम डॉक्टर नर्सिंग स्टाफ और हाउसकीपिंग ने अठारे दिन तक संपूर सेहो दिया हमाई टीम दुबारा सफ़ल इलाज करने पर मरीज को 18 अप्रेल को परसासं को सौब दिया इसमें मरीज ने संपूर सेहो दिया मैं और मेरी टीम सरकार की दी हुई गाइड लाइन्स का सुक्रिया अधा करते हैं और अपने चेर्मेन अपने होस्पिटल के चेर्मेन एवं मनेजमेंट का आभार वेट करते हैं